नमस्कार दोस्तों मैं आप लोग का दोस्ट निती शाजरू हूँ आप लोग के साथ जिम कॉर्बेट नैशनल पार्क से एक नई वीडियो लेकर दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं जिम कॉर्बेट नैशनल पार्क में ही रहता हूँ और जंगल के नएने रंग, नएने रूप अपनी वीडियो के माध्यम से आप लोगों के साथ पेश करता ही रहता हूँ दोस्तों आपने मेरी प्रिविएस वीडियो में एक चीज देखी होगी कि मैं डिकूली में रुका हुआ था, और वहाँ पे एक टाइगर अटाइक हुआ था, भयावे टाइगर अटाइक मैं कहूँगा, दर्दनाख टाइगर अटाइक हुआ था जिसमें की गाउं की 50 वर्षिय महिला, जंगल की तरफ गई थी, कोर एरिया की तरफ गई थी, सब मैंने जो मेरी सेकंड लास वीडियो थी दोस्तों जिसमें मैंने बालम सिंग रावत जी को दिखाया था उसमें एक बात बोली थी कि जैसे टाइगर अज भी वहीं है ना तो वह पिंजरे में आ रहा है ना वह मतलब वहां से खदर ने की उसे कोशिश करी गए लेकि वह जा तो दोस्तों वह समझदार भी बहुत है पिंजरे में नहीं आएगा और फोरेस्ट डिपार्टमेंट उसको खदेड़ने के लिए मतलब जो अमारी बफर एरिया डिकुली उससे दूर रखने के लिए जनसंग्या से दूर रखने के लिए हातियों पर घस्त कर रही है उसके म कोड़ी का पीछा करते करते वह गाउं तक भी कई बार आया कई बार देखा गया कि दोस्तों जब बालम सिंग रावत जी से मैंने इंटर्व्य किया था तो उन्होंने एक बात बोली थी कि जैसे सबसे पहले तो मंदिर का नमन करेंगे ओम नमश्यु आए ओम नमश्यु आए ओम नमश्यु आए दोस्तों जब बालम सिंग रावत जी से हमारी दोस्तो ऐसा लगा जैसे इधर की तरफ कोई चीज चली क्योंकि एरिया ये बहुत खतरनाक टाइप का ये दोस्तो कुना खेत वाला एरिया है कुना खेत में किसलिए आया हूँ वो मेरी आने वाली वीडियो में आप लोग देख लेंगे और मैं अकेला नहीं हूँ मेरे साथ हमारे देशी अंग्रेज भाई और नंद किशौर भाई दोनों हैं वो पीछे की तरफ है मेरे तो दोस्तो बालम सिंग रावत जी ने एक बात बताई थी हमें उस वीडियो में कि जैसे वो टाइक जहां पर हुआ ना ऐसे पानe की टंकी बनी हुई है और उस पानी की टंकी से ना रिजोटस वगर्णी बहुत सारी रिजोट साथ है और दोस्तो जाती है टो दोस्तो जैसे की वो पायप्लाइं ब्लोक है ना उसको खोलने के लिए जाना है उन्होंने तो फोरिक्ष्य centered प्रेंड मेंना कर रख रख है वो खुद आती हो पर जा रहा है युथ का अब मुझे बता सलाव आज कहा से आरी थी के गाउं के कोई आरे घंद दोस्तों जैसे उन्हें उन्हें पानी की टंकी की सफाई करने के लिए जाना है ना तो पानी की टंकी की सफाई करने के लिए जाना पहले तो वो कह रहे थे कि मैं अकेले चला जाता था उस जोन तक उस एरिया तक लेकिन अभी वो बिल्कुल डरे हुए हैं और गाउं के कोई भी बंदे उस टंकी की सफाई करन अंदर अगर आप जाना चाहें तो उस जवागों देखना जहां पर टाइगर ने महिलों को अपने शिकार बनाया था जंगल के अंदर एक से डेल किलोमेटर का है वो एरिया एक किलोमेटर के आसपास है वो टंगी मैं पहले देख चुका हूं से तो दोस्तों उस बात के लिए मैंने आप लोगों से काफी कमेंट के माध्यम से अपने मांगी थी कि एक सला दें आप आपने सला दी 95% हमारे वीवर्स ने मना किया तो यह बात मुझे पता चली थी ना यह बात मैंने जो हमारे साथी गण है जंगल में हमारे साथ रहते हैं दोस्तों अपनी भी काफी बड कि दोस्तों यहां पर सिर्फ गाउं के लोगी या गाउं में जाने वाले लोगी घूम सकते हैं क्योंकि आरक्षित वनशेत्र है नहीं सारा कि खतरना के अरिया है कि दोस्तों वैसे तो अपनी बहुत बड़ी टीम है जिसमें कि हमारे एक से एक वाइल लफ एक्सपर्ट यहां आये हैं यहां से भी एक सिरीज बनाने की हम दोस्तों बता देता हूं मैं कि यहां से भी हम एक सिरीज की कोशिश कर रहे है कि शायद यहां से हम एक सिरीज बनाए क्योंकि यह भी एक एरिया अभी टाइगर साइटिंग के लिए एक दम मस्त माना जाता है बड़िया मा बाता हो मैं भी आपको चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं इस गाउं में दोस्तों बाइक से तो देखिए जाया जा सकता है लेकिन गाड़ी बाहरी खड़ी हो जाती है वह उपर की तरफ वह गाड़ी खड़ी हो गई हमारी देखिए बाइक तो आब इस पूल क का पूल को पार करते हुए इस गाउं में दोस्तों पहले भी मैं एक बार आया था जबिए एक बार शादी आटेंड करने के लिए आया था रात को वह सारी बाते करते हैं चलेगे दोस्तों इस वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब जरू कीज़ेगा वीडियो की शुरूआत करते हैं हर हर महादेव दोस्तों जैसे कि हमारे साथ एस टाइम देशी अंगरेज भाई जो देखने में आ तो हैं ये जैसे इनके चैनल का नाम भी देशी अंगरेजिह है यह आप लोग जानते भी ओंगे अनन चिश और भाई को भी जानते होंगे दोणों ये लोग मेरे चैनल में पहले भी आते रह करेंगे और एक आने वाली सिरीज हम प्लान करने जैसे कि बहुत ही को टाइगर टारिट्री का एरिया यह तो देशी अंग्रेज भाई और नंकिशुर भाई दोनों से मेरा एक सवाल है कि जैसे अभी आपको पता होगा मैंने अपनी वीडियो में सब्सक्राइबर से भी जाना है तो जो यह स्टाफ है हमारा डिकुली का स्टाफ है यह जानी पारा हमा क्योंकि लोग हिम्मत नहीं कर पारें तो मुश्किल से मुश्किल दो तीन बंदे जा रहे हैं और वह यह मतलब उन्होंने ऐसी बातों बातों मुझे बोला था और मैंने आपको पहले भी पू लोकल वाले जादा जादा कितने जा रहे हैं दो तीन मैं सीधा वैसे रिप्लाइ देता हूं अगर फोरेस्ट वाले पैदल जाए और प्लस अगर वहां पे जो लोकल लोगों की संग्या वह कम से कर 15-20 तब तो जाय जा सकता है क्योंकि अभी क्या है कि उसके बीहेवर में च पैदल ना हो जिसमें फोरेस्ट वाले भी हो तपता ही जाना बेगार है क्योंकि वह टाइगर बीना एक ताइड़ वह हुआ हुआ है सब्सक्राइब और और शायद इसलिए जो गाउं वाले हैं ना जाने से डर रहे हैं नहीं तो इतनी दिन में तो खोल के आ जाते हैं उसे सब्सक्राइब करें हैं वो फानी की स्कार सीटी से भरताष कर रहे है वो शोटेस भरतास करें लिगंडगा सभी यार तुम भी ज़ंगलों में बहुत घूमते हो भाई तो जंगल में रहते हैं नंध किशौ भाई नंद्किश्वर भाई तुम क्या कहते हो देखो मेरा मानन पाणी नार्मल पानी चलता है उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके उस पाइप में छुना इखटा होने लग जाता है जिस वेजे से वो लाइन चौक हो जाता है पानी की जो सोटे जफि उस गाउं में वह होने लगती है क्योंकि उस तरह अगर ट्यूवल की भी अगर खुदाई करते हैं तो उस जगा पे वह चुना वाली जो खाने पत्रों की वह आ जाती है तो उस तरफ जो नलकूफ है वह भी नहीं खोदे जाती जादा बहुत टप का सपोर्ट होना चाहिए और अगर अपने जो उनके वरकर से उनने एलिफैंट पर भेज रहे हैं गन के साथ में भेज रहे हैं फिर तो एक बार के लिए कहा जा सकता है कि हां गाउंवाले यह नहीं कि आप चार से पांच लोग जा रहे हैं यह थोड़ी रिस्की हो जाएग जो गं मैं है वह एलिफैंट पे तो ही हो बढ़ उनके साथ में जो पैदल चल रहे हैं गाव वाले गावं मालों के साथ में गन्में का होना काапी जाता जरूड हूँ है यह डिसक्기도 h compound चल रहा है उनका वी stitching अगर गाउनों माले पैदल चल चल रहे और गं मैन उनके साथ जान लेगा कि आसपास खत्रा है तो वह चलने में थोड़ी हिचके चाहता है या घबराता है आवाज करने लगता है खुद के गदमों को पीछे लेने लग जाता है अगर आप चार से पांच लोग जा रहे हैं तो आपको मैं बता दू यह जो डिकली में ताइगर ने अटक किया है महिला पर यह पहली घटना नहीं है जह घटना पहली नहीं इससे पहले तैगर थो प्ल Scottish के वाट गया जुछ है और यह जादा दूरी पर नहीं थी और यह पानी की टंगी के पास ही पानी के पास ही है ज्यादा दूरी नहीं है आप कह सकते हैं साथ से 800 मिटर की दूरी साहिद वह रही है तो यह इतना एरिया ना बफर एरिया में भी आता है और गाम वाले जो अपनी बेसिक एक्टिवीटी के लिए थोड़ी बहुत लगड़ी के लिए घास पूस के लिए खै पानी की समस्या तो पहले भी लोग जाते थे पहले अकेले जाते थे पाइपलाइन को टिक करके आ जाता था बट अब यह एक के बाद एक इस तरह के इंसिडेंट में काफी सारी कोसिसे की गई है कि उस जगह से टाइगर को रेस्क्यू कर लिया जाए बट टाइगर इतना ज तो वह उसमें भी नहीं आ रहा है तो वह एक्दम शार को चुका है बहुत ज्यादा बस रिस्क यह है कि अगर उस जगह पर जाया जाए तो अपने पास पहले प्रोटेक्शन होनी चाहिए फिर जाकर उस जगह पर जाने ना चाहिए ऐसे जाना चाहिए हम लोग सोचें कि च जले आते हैं हो जायागा जल्दी अभी नॉर्मल है कुछ पता नहीं चल रहा है जंगल हो टूटली मिला और जंगल का कभी भी ऐसा निहीं कह सकते कि सान्थ है normal कुछ नहीं है कप टायकर निकल के बाहरा में जाना जाए कुछ नहीं बाता है और वहां तो है यह है वो तो फ लिए तुम्हें क्या लगता है कि इसके बिहेवियर में भी चेंज आएगा बिल्कुल है तुमने तो खुद मैंटर टाइगर को कई वार करना की कोश्य कर रही है सबस्यादा टाइगर की संख्या इंडिया तो यह हमारी भी गलती है कुछ कि हमने उनकी जो चीजें हैं उस पर खुद कभजा कर लिया है जैसे उनकी जाने आने की जाएं पर हम बैठे हैं तो वह आएंगे जाएंगे कही ना कहीं से आना जाना करेंगी ना वहीं आमने सामने हो जाता है वहीं चीजा हो रही है अगर जिम कॉर्बेट में देखे जाएं तो मेरे ख्याल से अदर कितने भी गेट बने हुए हैं सबसे ज्यादा टाइगर्स जिम कॉर्बेट में आपको देखने को मिलें और अभी तो यह वह हैं जो आपके कि यहां कॉंटिक पाड़ों पर जो हैं उनके मर्चू ला वाले साइड आए इसके एक साइड को अनुर लमबान निकल चुकि हैं हिमाचल तक पोचके तैगर यहां से खुर्णकभ नहीं है क्योंकि हम हाँ बोलो अगर आपको जाना है तो भई सेफटी पहले फिर उसके बाद से पानी तो पानी भी प्योंगे जानी नहीं रही तो भी रूस पानी का क्या है क्योंकि अभी यह कोश्चन मैंने अभी सेकंड लाज वीडियो में भी पूछा था तो 95% सब्सक्राइबर्स कि उसने ना किना जिनको जन्ल की अंडरस्टेंडिंगा ने होश में चले तो जाओ कि पता चला आरे नहीं वापस वी को अगर उसके मूड माहिए तो सबको एक बार में लपेट लेगा हाँ एक आथ बहुत आद असका कुछिस की कि बात है इतनी दिर मों सब को जमीन पर फिनिश करके चल देगा चलो यार थैंक यू थैंक्स अलोट यू बोथ तुम दोनों आये चैनल पर अपने सला आपने दी जो रियल ओपिनियन था क्योंकि मैं भी चाहता था यार कि यह बात मेरे मुझ से देखे मैं अकेला बोलूंगा तो बात जैसी होगी नहीं और हमारे सब्सक्राइबर्स की और सफी की चलो देखते हैं उसमें क्या होता है अभी इसकेस में अभी क्योंकि पानी का तो देखो खुलेगा अब क्या होगा अब वह भी उस पर भी अपडेट देखना पड़ेगा ना कि हो सकता है कुछ मुझे तो ऐसा पहानी जा सकता है अगर समय उसके फेवर में होगा वो काम करके आ जाएगा समय उसके फेवर में नहीं हुआ तो फिर इंसिडेंट भी हो सकता है नहीं सब्सक्राइब दोस्तों वह दोनों भाई तो कर रहे हैं गावन वालों से बात जैसे कि यहां पर हमारी रेफ्रेंस है काफी स्ट्रोंग रेफ्रेंस है यहां तो हम जब चाहे जब सिरीज बना सकते हैं तो वह तो कर रहे हैं यहां पर फिक्स कि कैसे आना है कब आना है कितने दिन के लिए आना और कहां रुकना है अज से लगे हैं लेकिन आज के जो वीडियो तिन थी न दोस्तों जयसके हैं दोनों भाईयों को जो सेकंड लास वीडियो थी ना उसमें न कुछ कमेंट ऐसे भी आये थे की वाद वीडियो बहुत थ्रिलिंग बन जाएगी चले जाओ तो जंगल के अंडर्सेंडिंग बढ़ाने के लिए दोने भी एक्सपीरियंस बंदे हैं दोस्तों नाइट ड्राइब्स जंगल में रहना टाइगर से सामना होना सब कुछ फेस कर चुके हैं यह दोस्तों अगर आप यह खुना खेत अगर देखना चाहिए न अंदर से कि गाहु कैसा है वह आप मेरी एक वीडियो में देख सकते हैं जिसमें मैंने लिखा हुआ है टाइगर के इलाके में शादी का माहॉल हम यहां शादी अटाइंड करने आ चुके हैं पहले, तो उसमें मैंने गाउं दिखाया था दोस्तों जैसे कि मैं वाइड लाइफ से रिलेटिड वीडियो बनाता हूँ तो वाइड लाइफ से रिलेटिड चीजें देखता भी रहता हूँ, पढ़ते भी रहता हूँ एक ना एक परस्नालिटी है, वो काफी जादा नोलिजिबल परस्नालिटी है, उन्हें एराउंड 40-45 येर्स का एक्स्पीरियंस है, जंगलों में रहने का, उनका नाम है नवीम रहे जा, वो काफी सारे चैनल्स पे अपने व्यूज देते रहते हैं, जिम कॉर्वेट नैशन हमने उनका एरिया घेर लिया है, अभी कली मैं उनका पोड़कास्ट देख रहा था एक, एक शेर खान करके एक सीरियल आता है, सीरियल के दोस्तों आजकल तो यूटूब पे मतलब वीडियो आती है, शेर खान करके, उसमें नवीन रहे जाजी का मैंने कल देखा था, तो वो बता रहे थे कि उन्होंने इस जगा को बिल्कुल खाली देखा है, कभी किसी एरिया में, कभी किसी टाइम पे, और आज, यहाँ पे इतने सारे रिजोर्ट बन गए हैं, तो उन रिजोर्ट बनने की विया से, जो फ्रेंट लाइन पे जो रिजोर्ट बने हुए हैं, उसकी इस ना टाइगर को आप मोका ही नहीं मिलता, कि वो नदी तक भी आ सके, इसलिए शायद ना वो गाउंगों के पास रहता है, आज की डेट में, वो गाउंगों के आस-पास रहना ज्यादा पसंद करता है, रादर दन ऐसी जगाउं पे रहने के, जाओं क्रोस ना कर सके, रि लेकिन टाइगर का नंबर इतना ज्यादा है, कि वहाँ भी उसकी रहने की मजबूरी है, कि टैरिटोरियल आनिमल है, बड़ी टैरिटोरियल रखता है, दूसरे को परदाश्च नहीं करता, तो इसी लिए शायद ना, जो हुमन एनिमल कॉन्फिक्ट है ना, उसका कही नगई रिजन है हम लोग ही, हुमन ही है उसका रिजन, कि हमने उसके रस्ते ही ब्लोक कर दिये, आज हमने उसके रस्ते ब्लोक कर दिये, तो उसने, हमसे एक तरह से युना अपना एग्रेशन भी दिखा रहा है वो आमने सामना भी हो जाता है ज्यंगल की तरफ चलते हैं बाकिया आप गाउं की जोग्रिफिकल लोकेशन देखिए यह चारों तरफ जंगल है दोनों भाई भी आगे हैं अपनी बाती बाचीत करके और इधर रीवर है तो आप इसी बात से अंदादा लगा सकते हैं कि किस तरह का यह गाउं होगा है मतलब गाउं होगा वैसे बहुत सुन्दर है लेकिन टाइगर का कोर ही राका है दोस्तों एलिफेंट की भी बहुत स्ट्रॉंग मुवमेंट रहती है इधर दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं एक दम बहतरीन वाला जंगल चल रहा है और हम बढ़ रहे हैं मोहान की दरफ मोहान में बंडारी जीगें थोड़ा सा रुकेंगे और प्लैनिंग करेंगे रात की जैसे कि रात में टाइगर कफड़ा चल रहा है ना बोल बाला जिम कॉर्बेट में इस टाइम तो जो मोस्ट प्रोन एरिया होगा ना उस एरिया में रात कुझारने का प्लैन है अपना ताकि पूरी कोशिश रहें कि हम उसे देख लें दोस्तो जो भी होता है न वो मैं नेक्स वीडियो में इंक्लूड करता हूं तब तक के लिए अपना और अपनी परिवार का ख्याल रखें खुश रहें चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरूर करें जंगल से कंटेंट देखना पसंद है जंगल देखना पसंद है तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब जरूरी कीजेगा चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में हर हर महादेव